नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और हम इतिहास विषय के इस तीसरे चैप्टर, जिसका नाम है ग्रामीण जीवन एवं समाज, तो इस तीसरे चैप्टर के इस दूसरे वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब सत्ता में आती है तो भू राजस्व के लिए या कृषि के लिए लैंड रेवेन्यू और एग्रीकल्चर के क्षेत्र में किन परिवर्तनों पर ध्यान देती है और वे जो परिवर्तन जारी करती हैं, लागू करती हैं, उन परिवर्तनों के पीछे उसका क्या उद्देश्य होता है। क्या वो किसानों के हित में निर्णय ले ले रहे होते हैं या कि वे अपने लाभ के लिए, अपने व्यापारिक हित के लिए वो निर्णय ले रहे होते हैं। तो चलिए इन्हीं कुछ चीज़ों को आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। तो विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो कृषि नीति थी वो सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी, इंग्लैंड और यूरोप के लाभ के लिए थी, ना कि वो भारतीयों के लाभ के लिए थी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने व्यावसायिक फसलों की खेती पर अधिक जोर दिया। व्यावसायिक फसलों का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? कैश क्रॉप, जैसे कि कॉटन, कपास, गन्ना, तंबाकू, जो इस प्रकार की चीज़ें हैं, जैसे कि चाय, पटसन, ये सब चीज़ें कैश क्रॉप के तहत आती हैं। तो कैश क्रॉप पे उन लोगों ने ज़्यादा जोर दिया। इसके अलावा स्टूडेंट्स, आप स्क्रीन पे देखते जाएं, कंपनी ने यूरोप की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर ग्रामीण इलाकों में उन फसलों पर जोर दिया जिसका यूरोप में अच्छा बाजार था। तो ये समझने वाली बात है कि काम ऐसा उन लोगों ने किया जो उनके हक में था। अब हम आगे बढ़ते हैं। 18वीं शताब्दी के अंत तक कंपनी अफीम, जो कि एक नशीला मादक पदार्थ है, और नील यानी कि इंडिगो, ये दो चीज़ों की खेती पर ज़्यादा जोर दे रही थी। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अधोलिखित फसलें ईस्ट इंडिया कंपनी के भारी मुनाफे का सौदा थी। कौन-कौन सी फसलें? जिसमें कच्चा रेशम है, जिसको रॉ सिल्क बोलते हैं, उसके बाद कपास यानी कि कॉटन, चाय यानी कि टी, अफीम यानी कि ओपियम। स्टूडेंट्स, लगभग डेढ़ शताब्दी तक यानी कि लगभग 150 वर्षों तक अंग्रेज किसी न किसी फसल के उत्पादन के लिए किसानों को बाध्य करते थे, यानी कि मजबूर करते थे।
वे इस प्रकार से परिस्थितियाँ पैदा कर देते थे कि किसान उन्हीं फसलों की खेती करें। जैसे कि बंगाल के किसानों को पटसन यानी जूट की खेती करनी पड़ रही थी, असम के किसानों को चाय की खेती करनी पड़ रही थी, मद्रास के किसानों को चावल की खेती, संयुक्त प्रांत यानी आज का जो उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र है वहाँ पे गन्ना की खेती ताकि चीनी बन सके, और आगे महाराष्ट्र और पंजाब में कपास की खेती यानी कि कॉटन की खेती। तो ये सब चीज़ें स्टूडेंट्स कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप सोचेंगे कि इससे तो किसानों को लाभ है, लेकिन बाध्य करके किसी किसान से किसी फसल विशेष की खेती करवाना ये कोई उचित काम नहीं है। तो स्टूडेंट्स अब आगे बढ़िए, हमारे आठवीं कक्षा यानी JCERT इतिहास पाठ्यपुस्तक के इस तीसरे अध्याय के माध्यम से हम मूल रूप से नील यानी कि इंडिगो की खेती और उससे जुड़ी शताब्दियों के संकट और उससे भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभाव इत्यादि का हम गहन अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ तक समझे होंगे स्टूडेंट्स कि व्यावसायिक फसलों पर अधिक जोर दिया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, कच्चा रेशम, कपास, अफीम, चाय इत्यादि जो कि उसके लिए मुनाफे का सौदा था उस पर ध्यान दिया, और इसके अलावे उन लोगों ने ध्यान दिया रेशम के उत्पादन पर और कुछ ऐसी चीज़ों पर भी ध्यान दिया जो कि नशीला पेय पदार्थ होता है और उससे सिर्फ आर्थिक लाभ उठाया जा सकता है एक व्यापारी के तौर पर, सामाजिक दृष्टि से देखी जाए तो वो अच्छी चीज़ नहीं है। और इसके अलावा स्टूडेंट्स जो मूल रूप से जिस चीज़ की हम चर्चा करने जा रहे हैं वो है नील का उत्पादन। तो चलिए हम लोग अब नील के बारे में देखें कि नील क्या चीज़ है। हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि नील का कल्टीवेशन कैसे होता है। तो वास्तव में स्टूडेंट्स नील एक प्रकार का रंजक होता है यानी कि डाई स्टफ होता है, कोई चीज़ रंगने के काम में आता है, है ना। यदि वानस्पतिक दृष्टि से देखिएगा तो इसका नाम होता है, जो इसको हम लोग वानस्पतिक नाम देते हैं इंडी इंडिगोफेरा टिंक्टोरिया, है ना। तो भारत में नील की खेती प्राचीन काल से ही होती आ रही है और नील मुख्यतः जो है उष्णकटिबंधीय यानी कि ट्रॉपिकल क्षेत्रों में उगाया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसकी जो डिमांड है वो तेरहवीं सदी यानी कि थर्टीन सेंचुरी तक ब्रिटेन, फ्रांस, इटली आदि देशों में कपड़ों की रंगाई के लिए ज़्यादातर भारतीय नील का ही उपयोग किया जाता था। स्टूडेंट्स तेरहवीं शताब्दी यानी 1201 से लेकर के 1300 का जो समय है, तो यूरोपीय देशों में भारतीय नील की बहुत मांग थी, इसकी कीमत भी काफ़ी ऊंची थी। इसका कारण था क्या कि भारतीय नील की जो है गुणवत्ता वो काफ़ी अधिक थी। तो ये समझने वाली बात है। और नील से क्या होता था, सूती कपड़े जो होते हैं यानी कि कॉटन का जो फैब्रिक होता है उसके पीलेपन को दूर किया जाता है। ये दो रूप में पाया जाता है, एक चूर्ण के रूप में और दूसरा है तरल रूप में, और दोनों रूप में ये प्रयोग होता है। और विशेष करके जो यूरोप के बाज़ारों में, जो फैक्ट्रियों में जो प्रयोग किया जाता था वो चूर्ण वाला पाउडर होता था। तो भारतीय जो नील है उच्च गुणवत्तापूर्ण नील होता था और कपड़ों में इससे ज़बरदस्त चमक आ जाती थी। चूँकि भारत से यूरोप काफ़ी दूर है, अतः पहले तो यह बहुत कम मात्रा में यूरोप के बाज़ारों तक पहुंचती थी। यहाँ तक समझे होंगे स्टूडेंट्स। अच्छा, कुछ और बातें जान लीजिए। नील रंजक का मूल प्राकृतिक स्रोत है। नील के पौधे जो हैं लेगुमिनस श्रेणी के होते हैं, जो मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं। नील के पौधों की ऊंचाई एक से दो मीटर होती है। यह एक वर्षीय, द्विवर्षीय या सदाबहार हो सकता है। इसकी पत्तियां हल्की हरी होती है और इमली के पत्तों के समान छोटी-छोटी होती है। तो इसको आप स्टूडेंट्स चित्र पर भी देख सकते हैं। पहले चित्र में आप नील के पौधे को देख रहे हैं, दूसरे में नील के पत्ते और फूल को देख रहे हैं, और तीसरे में नील के पत्तों से बना जो रंजक है यानी कि डाई स्टफ है उसको आप देख रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, ब्रिटिश भारत का जो इतिहास है उसको हम लोग नील के इतिहास से भी जोड़कर हम लोग अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि नील अपने आप में एक ऐसी फसल है जिसने भारतीयों को काफ़ी तकलीफ़ दिया है। इसके कारण शताब्दियों तक भारतीय किसान परेशान रहे हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं, एक समय ऐसा आया जबकि इसी सुनहरे नील की खेती के लिए बंगाल के किसानों को मारा पीटा जाने लगा। उनसे ज़बरदस्ती नील की खेती कराई जाती। किसानों को उनके सबसे उपजाऊ ज़मीन पर नील की खेती करनी पड़ती थी, लेकिन नील के पौधे मिट्टी की सारी ताकत खींच लेती। इस वजह से नील की कटाई के बाद धान की खेती करना संभव नहीं था। तो स्टूडेंट्स यदि देखेंगे तो किसानों की दृष्टि से ये चीज़ बहुत ही दुखदाई होती है कि हम एक ऐसे फसल का उत्पादन करवा रहे हैं, हम एक ऐसे फसल को उपजा उत्पादन के लिए किसानों को मजबूर कर रहे हैं जिसकी खेती के लिए वे बिल्कुल तैयार नहीं हैं। तो स्टूडेंट्स ये बहुत ही भारतीय किसानों के लिए अच्छी परिस्थिति नहीं थी। तो परिणाम स्वरूप होता है स्टूडेंट्स अठारह सौ उनसठ साठ में नील विद्रोह। तो स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि अठारह में भारत का प्रथम प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, जिसको कि हम लोग सिपाही विद्रोह के नाम से जानते हैं, उसके ठीक दो साल बाद यानी अठारह सौ उनसठ में नील विद्रोह हुआ, जो कि हमारे आज अध्ययन का विषय है। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग देखते हैं कि नील विद्रोह क्या था और क्यों हुआ था। ठीक है, तो आप स्टूडेंट्स देख सकते हैं कि बंगाल में नील की खेती के नाम पर दशकों तक, दशकों तक नहीं स्टूडेंट्स बल्कि शताब्दियों तक जुल्मों सितम का दौर चला। फिर शुरू हुआ नील विद्रोह। अठारह में बंगाल के हजारों रैयतों ने नील की खेती से इनकार कर दिया। सबसे पहले इस विद्रोह की शुरुआत आज के पश्चिम बंगाल राज्य के नदिया जिले के ग्राम गोविंदपुर से अठारह में शुरू हुई थी। तो इसको आपको याद रखना है स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा पश्चिम बंगाल राज्य है, इस राज्य में नदिया नाम का एक जिला है और इस जिले में गोविंदपुर नाम का एक गांव है। इसी स्थान से नील विद्रोह की शुरुआत हुई थी, जिसके जो मुख्य नेता थे उनका नाम था दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास। तो आप यहाँ पे एक देख सकते हैं नक्शा भी बना हुआ है और इस नक्शे में नदिया जिले को अलग से चिन्हित किया गया है जो कि नीले रंग में है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। औपनिवेशिक शासन यानी कि कॉलोनियल रूल में भारतीय किसानों ने अंग्रेजी शासन एवं जमींदारों के खिलाफ कई विद्रोह किए। इसमें नील विद्रोह पहला किसान विद्रोह था। यह आंदोलन बंगाल में नदिया जिले के गोविंदपुर गांव से शुरू हुआ था। यह आंदोलन पूरी तरह से अहिंसक यानी कि नॉन वायलेंट था तथा इसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों ने बराबर का हिस्सा लिया। मार्च अठारह में सैकड़ों रैयतों ने नील की खेती करने और बागान मालिकों को लगान चुकाने से इनकार कर दिया। ये बात कब की है स्टूडेंट्स? मार्च अठारह की। इसलिए हम लोग कहते हैं कि नील विद्रोह अठारह में हुआ। अब इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। नील की फैक्ट्रियों को निशाया, निशाना बनाना शुरू किया गया। बागान मालिकों के लिए काम करने वालों का सामाजिक बहिष्कार यानी कि सोशल बायकॉट किया गया। लगान वसूल करने वाले गुमास्ता, उन लोगों की पिटाई की गई। गुमास्ता क्या होता है? गुमास्ता एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ होता है एजेंट जैसा कुछ, है ना। तो गुमास्ता अंग्रेज बागान मालिक की ओर से नियुक्त एजेंट होते थे। ये गुमास्ता किसानों को डराने धमकाने से लेकर उन्हें हर तरह से परेशान करते थे। तो एक प्रकार से उनकी पिटाई होनी भी शुरू हो गई थी। तो स्टूडेंट्स, आप यहाँ एक चित्र भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से नील के कृषक जो हैं वो अपने खेतों में काम कर रहे हैं।
हम स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। इस आंदोलन में जमींदारों ने भी रैयतों का साथ दिया। वे किसानों को एकजुट करने के लिए गांव-गांव घूमने लगे। 1860 ईस्वी की शुरुआत तक यह आंदोलन बंगाल के उन जिलों तक फैल गया जहां नील की खेती होती थी। तो विद्रोह के फैलाव में बुद्धिजीवी वर्ग यानी कि इंटेलेक्चुअल क्लास ने भी अपनी भूमिका निभाई। नील आंदोलन को बंगाल के बुद्धिजीवी वर्ग का पूरा समर्थन प्राप्त था और इस आंदोलन से जो प्रभावित जिले थे वो नदिया, मालदा और दिनाजपुर जो कि आज भारत में है, उसके अलावे पाबना, खुलना और ढाका जो कि आज बांग्लादेश में है। तो ये कोई कुछ क्षेत्र थे। अब हम लोग स्टूडेंट्स कुछ और आगे बढ़ते हैं। देखिए इसमें है कई जगह बागान मालिकों और रैयतों के बीच क्या हो गया, आपस में द्वंद्व की स्थिति आ गई। तो कई जगह बागान मालिकों यानी कि अंग्रेजों की सुरक्षा के लिए सेना का इस्तेमाल किया गया। जब झगड़े होंगे तो सेना का इस्तेमाल होगा ही। फिर ब्रिटिश सरकार द्वारा नील उत्पादन व्यवस्था की जांच के लिए डब्ल्यू एस सीटन सीटोन कार नाम के जो एक सेक्रेटरी थे, गवर्नर ऑफ बंगाल के, तो उनकी अध्यक्षता में चार सदस्यीय नील आयोग 1860 में बनाया गया, जिसको हम लोग इंडिगो कमीशन बोलते हैं। तो इसको रिपोर्ट करना था कि इस विद्रोह का कारण क्या था। तो इस इसके द्वारा जब रिपोर्ट दी जाती है तो इसमें स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि नील विद्रोह के लिए जिम्मेदारी नील प्लांटर्स की बनती है, यानी कि ऐसे ठेकेदारों की बनती है जिन लोगों ने नील की खेती, जिन लोग, जो लोग नील की खेती करवा रहे थे। और अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन जारी की गई कि किसी भी रैयत को नील की खेती के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। तो सभी विवादों का निपटारा विधिपूर्वक यानी कि न्यायसंगत तरीके से किया जाएगा। आयोग ने रैयतों को वर्तमान अनुबंध यानी एग्रीमेंट को पूरा कर अगली बार अपनी इच्छा से नील की खेती बंद करने की बात कही, यानी कि नील के लिए जो आयोग बना उसने किसानों के पक्ष में अपना फैसला दिया। अब आगे स्टूडेंट्स देखिए, ग्रामीण जीवन एवं समाज जिस चैप्टर का हम अध्ययन कर रहे हैं, नील विद्रोह के बाद क्या हुआ। नील विद्रोह के बाद किसानों की एकजुटता के कारण बंगाल के लगभग सभी नील फैक्ट्री बंद हो गए। बागान मालिकों यानी इंडिगो प्लांटर्स ने बंगाल छोड़ दिया। अब वे बिहार की ओर ध्यान देने लगे। महात्मा गांधी का जो चंपारण आंदोलन हम लोग जानते हैं स्टूडेंट्स 1917 में हुआ था, तो वो नील बागान मालिकों के विरुद्ध ही था। यहाँ भी हम लोग स्टूडेंट्स एक नक्शा देख सकते हैं और हम समझ सकते हैं कि किन किन क्षेत्रों में नील विद्रोह अधिक प्रभावित हुआ था। साथ ही साथ स्टूडेंट्स हम लोग जब नील विद्रोह की बात करते हैं तो हम लोग नील दर्पण को नहीं भूल सकते और दीनबंधु मित्र को भी नहीं भूल सकते। तो ये एक बहुत बड़े बंगाली रंगमंच से जुड़े हुए थे दीनबंधु मित्र। इनको हम लोग बंगाली ड्रामेटिस्ट भी बोल सकते हैं। तो इनके द्वारा शोषण के विरुद्ध जो है नाटकों के माध्यम से इस परिस्थिति को उजागर करने का प्रयास किया गया। इस नाटक ने नील आंदोलन में प्राण फूंक दिए। यह बंगाली रंगमंच के विकास का अग्रदूत भी बना। तो स्टूडेंट्स, एक बात और मैं आपको बता दूं कि जब नील दर्पण का जब मंचन होता था, ये जो नाटक था इसका मंचन किसी स्थान विशेष में होता था, तो वहाँ पर जो अंग्रेज का जो रोल करता था उसको सरेआम जो है नाटक के दौरान ही जूतों से पीटा जाने लगता था। तो इसका मतलब यह है कि लोगों में कितना आक्रोश था, इस बात को हम लोग इसी चीज़ से अनुमान लगा सकते हैं। आगे स्टूडेंट्स, नील दर्पण एक ऐतिहासिक दस्तावेज है। इसने बंगाल की जनता के बीच हलचल मचा दिया और इससे अंग्रेजी सरकार भी हिल गई। तो यहाँ तक स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे। तो इस वीडियो में स्टूडेंट्स इतना ही। आप पाठ्यपुस्तक से भी जुड़े रहें और प्रयास करें कि पेज नंबर थर्टी फोर से लेकर थर्टी नाइन तक आप लगातार अध्ययन कर लें और इसमें आप ये चीज़ समझ जाएंगे कि किस प्रकार से ब्रिटिश सरकार ने यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने व्यावसायिक फसलों के उत्पादन पर जोर दिया, किस प्रकार से नील की खेती को उन लोगों ने तवज्जो दिया और इसमें ब्रिटेन की कौन-कौन सी दिलचस्पी थी। साथ ही आप ये भी समझेंगे कि जो नील की खेती है उससे भारतीयों को क्यों निराशा हुई, उनमें क्यों परेशानी का भाव था और नील विद्रोह क्यों हुआ। तो ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो को यहीं पे मैं समाप्त करता हूँ। जय हिंद स्टूडेंट्स।